So I just start the recording. या सो जितने भी सारे ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं वो लोग सब uh, मेरे को चैट बॉक्स पे लिख सकते हैं अगर उनका कोई भी टाइप का क्वेरी वगैरह है तो। ओके बाड़ी, लेट्स स्टार्ट। तो कल हमने क्या पढ़ा? कल हमने पढ़ा InterestRates का टॉपिक, राइट? तो हमने जो क्लास को जो छोड़ा था एक जगह पे, हमने लास्ट में क्या सीखा था? वन प्लस, लाल रंग मुझे नहीं पसंद, one plus I P by P whole to the power P is one by one minus DP by P whole to the power P. ये हमने कल पढ़ा था, करेक्ट है? हाँ। तो एक काम करते हैं, अब जैसे सोचो आज की क्लास का जो टॉपिक है, आपको कोई बात नहीं होगा, ठीक है ना, force of interest. आज की क्लास का जो टॉपिक है वो बहुत अच्छा है, इससे 20 नंबर का क्वेश्चन आएगा paper A में, ठीक है। कुछ करना नहीं आपको, ध्यान से बस खाली सुनना है, ठीक है, और आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको करने में, आधा घंटा। तो force of interest का मतलब क्या है? जब मेरा जो फ्रीक्वेंसी ऑफ कंपाउंडिंग है पी, वो जब इंफिनिटी को टेंड करता है तो force of interest का कॉन्सेप्ट आता है। एक ऐसा फोर्स जो मेरे फंड को ग्रो करने पे मजबूर कर रहा है, उसको हम लोग बोलते हैं force of interest. लिखो, when the frequency of तो देखो P is tending to infinity, ठीक है, तो बोलते हैं when the frequency of compounding tends to infinity. देखो मैं क्या बोल रहा हूं कि हमने सीखा आई जब साल में एक बार कंपाउंडिंग होता है, फिर हमने सीखा आई टू जब साल में दो बार होता है, आई ट्वेल्व हर महीना, आई थ्री सिक्सटी फाइव का मतलब क्या हो जाएगा डेली। अभी मैं बोल रहा हूं when the frequency of compounding tends to infinity, इसका मतलब क्या है कि भाई अब क्या हो रहा है, हर सेकेंड कंपाउंडिंग हो रहा है। जैसे शेयर मार्केट में क्या होता है, शेयर मार्केट में आपको दिखाता हूं, ठीक है, ठीक है। अब जैसे ये मनी कंट्रोल है, तुम लोग देख सकते हो, तो यहां पर मैं गया, मैं जैसे कोई भी कंपनी बजाज हाउसिंग में जाता हूं, ठीक है, नहीं चाहिए भाई तेरा रिवॉर्ड, एक्चुअली एड्स का जमाना है, पाए नहीं है, जीने नहीं देंगे लोगों में।
ठीक है, अब जैसे देखो ये जो है ना, इस पे ध्यान दो। अब जैसे ये 154.29 है, तो अब जैसे ये जो 154.29 है ना, ये क्या होगा, ये तुम्हारा हर सेकंड चेंज होगा, ठीक है। देखो जब तक ये बंद करूंगा तब तक चेंज हो जाएगा। देखो 154.22 हो गया, तो कुछ एक परसेंटेज या तो गेन होगा या फिर एक लॉस होगा, राइट। 0.3 हो गया। तो इस टाइप के रिटर्न्स को हम लोग क्या बोलेंगे, कंटिन्यूअस रिटर्न्स। तुम चीज समझो, देखो 0.26 हो गया, तो ये एक ऐसा चीज है ना जो बहुत ही सेकेंड्स में चेंज हो रहा है। कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग को पहले इमेजिन करना पड़ेगा। जब मैं बोलता हूं P tends to infinity, banks में बहुत बार क्या होता है, वो लोग ओवरनाइट लेंडिंग करते हैं। भाई मेरे को 50 करोड़ का दरकार है, तुम आज दे, हम तेरे को कल दे देगा, तो पर डे का भी इंटरेस्ट लगता है। बट आप एक टाइम पीरियड जब लोगे, मान लो 10 साल 5 साल, तो बेसिकली उसमें क्या होता है कि आप उसको टाइमलाइन पे प्लॉट नहीं कर सकते हो। जैसे आपने एक चीज देखा यहां पर क्या हो रहा है, अभी देखो मैं वापस से चेंज हो गया, देखो। तो कंटिन्यूअस रिटर्न्स का मतलब यही होता है कि जब आप जिस चीज का इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उसमें बहुत जल्दी जल्दी चीजें चेंज हो रही हैं, बहुत जल्दी जल्दी उसमें क्या हो रहा है, चीजें चेंज हो रही है, ठीक है। तो that is continuous returns. एक ऐसा इन्वेस्टमेंट जो आपको कंटिन्यूअस रिटर्न्स दे रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव छोड़ो, एक ऐसा फोर्स जो आपके फंड को ग्रो करने पे मजबूर कर रहा है, that is force of interest. मेरा जो फ्रीक्वेंसी ऑफ कंपाउंडिंग है that is tending to infinity, माने अब मेरा पैसा बहुत बार कंपाउंडिंग होगा। Is it okay? ठीक है, तो अब ध्यान देना, ठीक है, ये कॉपी कर लीजिए। When the frequency of compounding tends to infinity, when the frequency of compounding tends to infinity, ठीक है। एक्चुअल में क्या प्रॉब्लम हो रहा है देखो, ये एक टाइमलाइन है। अब क्या हो रहा है, अगर मान लो आपने जैसे देखे शेयर मार्केट का हर सेकंड कंपाउंडिंग हो रहा है, राइट, माने हर मिनट का, हर घंटा का। तो अब उसको टाइमलाइन मान लो 2 साल है, ठीक है, तो यहां पर देखो ये, ये पहला मिनट हुआ, दूसरा मिनट हुआ, तीसरा मिनट, तो ऐसे टाइमलाइन पे प्लॉट तो नहीं कर पाएंगे, तो इसीलिए हम लोग बोलते हैं आई इंफिनिटी, या फिर इसको हम लोग डेल्टा भी बोलते हैं, और डेल्टा का नाम है force of interest. आईपी का मतलब क्या होता है, nominal rate of interest convertible PHly. माने अगर, अगर मैं बोलता हूं आई ट्वेल्व, इसका मतलब क्या हो रहा है, साल में 12 बार कंपाउंडिंग। बट I infinity का मतलब क्या हो जाएगा, बहुत बार कंपाउंडिंग हो रहा है, मेरा टाइम पीरियड बहुत छोटा हो गया ना। आप क्या कर रहे हो, जब आप आ, साल में दो बार कंपाउंडिंग कर रहे हो तो आप उसको प्लॉट कर सकते हो कि भाई ये एक साल का टाइम पीरियड है और ये 0.5, यहां से यहां, यहां से यहां। बट सोचो हर सेकंड कंपाउंडिंग हो रहा है, तो उस चीज के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, force of interest या फिर डेल्टा का यूज करना पड़ेगा। और इसके लिए हम लोग लिमिट्स का एक फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है, ध्यान देना। Limit n tends to infinity 1 plus x by n whole to the power n is e to the power x। हम लोग ये वाला फॉर्मूला को यूज करेंगे। हम लोग ने कल क्या सीखा था, 1 plus i is equal to 1 plus I P by P whole to the power p, ठीक है। अब दोनों तरफ मैं लिमिट्स लेता हूं। So limit n tends to infinity 1 plus i is limit n tends to infinity 1 plus IP by P whole to the power p। अब यहां पर देखो n तो है नहीं, इस वाले इक्वेशन में n तो नहीं है, तो ये पूरा कांस्टेंट की तरह बाहर आ जाएगा। तो बेसिकली अब क्या हो जाएगा, 1 प्लस आई, और इस वाले को अपने को कंपेयर करना है, इस वाले को कंपेयर करना है इससे। जैसे यहां पर n tends to sorry n नहीं होगा, I am really sorry, एक मिनट रुको, n नहीं होगा, p होगा। P is tending to infinity. क्यों p क्यों इंफिनिटी को टेंड कर रहा है? P क्या है बताओ मेरे को। P is the frequency of compounding. P क्यों इंफिनिटी को टेंड कर रहा है, ये आपसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछेगा, तो आपको ये बोलना है सर P infinity इसलिए टेंड कर रहा है because P है how many times, how many times compounding is being done. समझा तुम लोग, how many times compounding is being done. तो वो क्या हो रहा है, वो इंफिनिटी को टेंड कर रहा है। अब ये जो वन प्लस आई जो है, वन प्लस आई जो है, ये क्या है, ये कांस्टेंट है, क्योंकि यहां पर तो पी है नहीं, और आप इसको कंपेयर करो तो आपका ई के पावर में आईपी आएगा। अगर अपने इसको और इसको अगर कंपेयर करते हैं तो ई के पावर में आईपी आएगा, एंड पी क्या टेंड कर रहा है, तो बेसिकली अपना इक्वेशन क्या बन जाएगा, e to the power I infinity या फिर e to the power delta. Copy कर लीजिए इसको। माने अगर एक साल का accumulation factor निकालना होगा force of interest में, तो वो होगा e to the power delta. समझ में आया ऑनलाइन में सबको यहां तक, यस और नो?
A force which causes our fund to grow is force of interest. ठीक है, सबको एक क्लियर है? बोलो हाँ या ना। यहां तक सबको क्लियर है? माने एक ऐसा फोर्स जो मेरा फंड को ग्रो होने पे मजबूर कर रहा है, ठीक है। तो अब ध्यान दीजिएगा, ये वाला कॉपी हो गया सबका। अब आइए, तो मैं क्या बोल सकता हूं, मैं क्या बोल सकता हूं, ध्यान देना, accumulation factor for 0 to n, तो एन इयर्स का क्या हो जाएगा, e to the power delta n, and discounting factor for n years क्या हो जाएगा मेरा, e to the power minus delta n. Clear है? हाँ, कॉपी कर लीजिए। अब जैसे मान लो PresentValue मेरे को दिया हुआ है रुपीज 500, AccumulatedValue निकालना है, डेल्टा दिया हुआ है 8% का एंड एन दिया हुआ है 10 इयर्स। तो अपने क्या फॉर्मूला लगाएंगे, 500 इंटू ए 0 टू 10, है ना, सो 500 into e to the power 0.08 into 10। Solve करिए इसको, कितना आ रहा है बताओ,
One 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 two
1112
point seven
point में, ठीक है। ऑनलाइन में सबका आंसर क्या आ रहा है बताइए। Janvi Sahu ji please post your doubts in the chat box, ठीक है। आइए, अब जैसे मान लो अगर अपने को डेल्टा दिया हुआ है 12% का, अपने को आई निकालने बोल रहा है, तो अपने क्या करेंगे, e to the power 0.12 is what, 1 plus I, क्योंकि जब अपने को डेल्टा बोलता है तो e to the power delta अपना एक साल का accumulation factor होता है एंड 1 प्लस आई भी अपना एक साल का accumulation factor हो रहा है, ठीक है। सॉल्व करिए इसको, E to the power 0.12 minus 1 is I. अब आप लोग एक काम कीजिए, आप लोग को AccumulatedValue दिया हुआ मान लो 5000, डेल्टा दिया हुआ है 7% और एन दिया हुआ है 10 इयर्स। आप लोग PresentValue निकाल के दिखाओ
Two four eight two point nine two six five.
कितना आ रहा है।
Two four eight
two four eight,
two point nine two six five one.
Six five one.
Two four eight two point,
Nine two six five.
ठीक। अब एक क्वेश्चन करिए, आपको आई दिया हुआ है 20%, आप निकालो I two, D two, I four, D four और डेल्टा। चलो चालू करो, चालू करिए।
ध्यान देना, आई अपने को 20% बोल दिया है, ठीक है, तो अपने इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ध्यान दो। आई टू निकालने बोल रहा है ना, तो अपने करेंगे 1.2 to the power half minus one whole into two. या डी टू के लिए क्या करेंगे बताओ,
One minus
One
one minus
one point two
one point two power minus half into two.
one point two to the power minus half whole into two ना, यही होगा ना। आई फोर के लिए,
One point two to the power one by four minus one whole into two.
one point two one by four
D four के लिए
One minus one point two to the power minus one by four whole into two.
और डेल्टा के लिए
L N log
L
हाँ एल एन होगा। नेचुरल लॉगरिथम यूज करेंगे,
होगा।
नेचुरल लॉगरिथम यूज करेंगे। नेचुरल लॉगरिथम का मतलब क्या होता है,
log base
मतलब लॉग का बेस में ई, ठीक है। सबका हो गया ऑनलाइन में। डेल्टा का वैल्यू कितना आ रहा है आप लोग का, point one eight two three two two. सबको वॉइस ठीक आ रहा है, कोई भी दिक्कत? चैट बॉक्स पे प्लीज रिप्लाई कीजिए, आगे बढ़े। ठीक है, ओके। कुछ भी दिक्कत होने से बताना, वॉइस, ऑडियो, वीडियो, कुछ भी, ठीक है। अब ध्यान देना, ये तो ठीक है, ये तो हो गया हम लोग का, ठीक है। अब लिखना, नोट में लिखो, नोट में क्या लिखवा रहे देखो, प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है ना, डेल्टा हमेशा कांस्टेंट नहीं होता है, जो interest rate है वो क्या होता है, विद टाइम चेंज होता है, तो वही लिखवा रहे, लिखो now delta will not be constant, it will become a function of time t.
मैं क्या बोल रहा हूं ध्यान से सुनो, मैं बोल रहा हूं डेल्टा कांस्टेंट नहीं है, ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं। मैं बोलता हूं डेल्टा कांस्टेंट नहीं है, वो किस चीज का फंक्शन बन जाएगा, time t का। तो delta will become what, delta t. For example 0.02 plus 0.01 t, ठीक है, ये एक फंक्शन है। अब मेरे को क्या करना है, मेरे को इसका accumulation factor या फिर डिस्काउंटिंग फैक्टर निकालना है। तो विद time ये तो चेंज होगा, तो यहां पर मैं यूज करूंगा इंटीग्रेशन। कैसे, बहुत सिंपल है, ध्यान दो, कुछ भी नहीं करना है। मान लो मेरे को पांच साल का अगर accumulation factor निकालना है, मैं एक्सपोनेंशियल लिखूंगा। एक्सपोनेंशियल का मतलब होता है ई का पावर में, एक्सपोनेंशियल का मतलब होता है ई का पावर में, ठीक है। तो ई के पावर में इंटीग्रेट हो रहा है जीरो टू फाइव, माने जहां से जहां पर पैसे को लेके जाना है। टाइम जीरो पे जो पैसा है उसको टाइम फाइव पे लेके जाना है, टाइम जीरो पे जो पैसा है उसको टाइम फाइव पे लेके जाना है। वापस बोल रहा हूं, टाइम जीरो पे जो पैसा है उसको फाइव पे लेके जाना है। Basically I am summing over all the possible values of delta t in the range of zero to five. And तुमको पता है summing over a continuous range involves what, integration. तो zero to five, zero point zero two plus zero point zero one t, this whole thing into D T. यहां तक सबको समझ में आया, यस और नो? ये वाला सबको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं यहां पर, हाँ या ना? ठीक है, अब मेरे को कुछ भी नहीं करना है, एक्सपोनेंशियल एज it is रहेगा। एक्सपोनेंशियल का मतलब होता है ई के पावर में, तो 0.02 into five plus 0.01 by two into twenty five. इसको सॉल्व करके बताइए कितना आ रहा है। पहले तो ये बताइए कि ई के पावर पे कितना आ रहा है, माने ई के पावर में कितना आ रहा है पहले तो ये बताइए। नहीं नहीं वैसे नहीं, ई के पावर पे कितना आ रहा है,
Zero point
ई के पावर पे
Zero point double two five.
three zero point
Zero point double two double two
zero point double two five.
double two
अब इसको सॉल्व करो, कितना आ रहा है आंसर बताइए,
One point two five.
One point two five two three. ठीक है, ये वाला सबको समझ में आया? अब इसी में देखो हम लोग और काम कैसे करेंगे, ध्यान देना। ये वाला सबका कॉपी भी हो गया, सबको समझ में आया?
Four
हाँ आराम से कर लो, कोई दिक्कत नहीं, कोई हड़बड़ी नहीं है।
अभी जैसे क्या है, पाँच तारीख तक जो मैं कराऊँगा मैं एक टेस्ट लूँगा, फिर दुर्गा पूजा का आप लोग का ब्रेक रहेगा, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, दुर्गा पूजा के ब्रेक में आपको उसको प्रैक्टिस करना है। फिर समझ लो चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह के बीच में मैं दो तीन क्लास और लूँगा, ठीक है। तो क्योंकि मेरे मेरा कीर्तन का प्रोग्राम है तो उन्नीस तारीख को है वो, तो एक दिन पहले तो फेशियल वेशियल कराना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए समझ लो उसके बीच में दो तीन क्लास जो लूँगा वो डाउट्स का लूँगा। तो मेरा स्ट्रैटेजी क्या है, जैसे जो सर्टेन कैश फ्लोज है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया, जैसे CM1 का दो पार्ट होता है, सर्टेन कैश फ्लोज और कंटिजेंसीज। तो कंटिजेंसीज का भी हम लोग बात ही नहीं कर रहे हैं। सर्टेन कैश फ्लोज का जो दो पार्ट है, एक है बेसिक्स और एक है एडवांस। तो बेसिक्स को मेरे को इतना मजबूत करना है, बेसिक्स का मतलब होता है बुकलेट टू, ठीक है ना। पहला बुकलेट इज अ थियरी, वो अभी कुछ मत करना, क्या करना है वो मैं बताऊँगा। बुकलेट टू मेरा टारगेट है कि मेरे कीर्तन के प्रोग्राम के पहले हम लोग पूरा अच्छे से खत्म कर लें। तो अभी तुम लोग को थोड़ा गैपिंग मिल जाएगा करने का, थोड़ा सांस लेने का टाइम मिल जाएगा। तो बुकलेट टू पूरा प्रैक्टिस करना, और फिर उस दौरान जो मैं Classes लूँगा दो तीन चार, मेरा टारगेट ये रहेगा कि इंस्टीट्यूट के मैट के जो पीछे के जो क्वेश्चंस है वो मैं आप लोग को डाउट्स जो होगा वो मैं करा दूँगा, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह मैं करा दूँगा। ये बात समझ लेना, सर्टेन कैश फ्लो से पैंतालीस से पचास नंबर का आता है एग्जाम में, और उसको अगर आपको क्रैक करना है तो आपको बुकलेट टू अच्छे से करना पड़ेगा। माने इक्वेशन ऑफ वैल्यू तक हम लोग को एकदम पूरा अच्छे से करना पड़ेगा। जो बच्चे का इक्वेशन ऑफ वैल्यू तक अच्छे से हो गया ना, वो बच्चा फिर CM1 फेल नहीं हो सकता। मतलब उसको कोई भी सम दो अगर वो बना दे, तो मैं क्या करता हूं, मैं इक्वेशन ऑफ वैल्यू तक पूरा एकदम अच्छे से कराता हूं, फिर उसका जो सम्स वगैरह होगा तुम लोग प्रैक्टिस करेगा, हम डाउट्स कराएगा उस दौरान, जैसे फ्रॉम फोर्टीन टू एटीन के बीच में, ठीक है। तो उसके बाद में क्या होगा, जैसे Excel की भी थोड़ी बहुत Classes होंगी फिजिकल में, बाकी आपको बैकअप से करना है, जो डाउट्स होगा वो हम लोग कराएँगे। अभी टारगेट ये ये करना है, फिर उसके बाद में आपको जैसे क्या है, आप लोग के लिए, आप लोग के लिए थोड़ा ब्रेक रहेगा, आप लोग को फिर वीडियो से चालू करना है चार topic, loan schedule, project appraisal, bonds और टर्म स्ट्रक्चर। जो एडवांस टॉपिक्स है ये आप लोग को बैकअप से चालू करना है। इसका हर एक का एक एक बुकलेट है, बट क्यों इजी हो जाएगा पता है, क्योंकि तुम लोग का बेस बहुत स्ट्रांग है, समझने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। तो loan schedule, project appraisal, bonds और टर्म स्ट्रक्चर, ये चार टॉपिक, ठीक है। ये चार टॉपिक जब तुम लोग अच्छे से करेगा, मैं तुम लोग को पूरा अक्टूबर एंड तक का टाइम दूँगा, ठीक है। अक्टूबर एंड तक तुम लोग उसको कंप्लीट करेगा। Post Diwali when we start in November, तो हम लोग पूरा सर्टेन कैश फ्लोज को फिर पक्का करना चालू करेंगे। पक्का का मतलब क्या होता है, जो पहले तुम लोग के कॉन्सेप्चुअल डाउट्स है वो लूँगा मैं, फिर उसके बाद में जो भी तुम लोग को सम्स में प्रॉब्लम आया वो लूँगा मैं, रिवीजन करा दूँगा, इंपॉर्टेंट सम्स करा दूँगा। तो सर्टेन कैश फ्लोज हमारा पक्का होते चले जाएगा। डेली उसकी क्लास होगी एक घंटा, एंड फिर मैं कंटिजेंसीज कराऊँगा। जैसे चार तारीख से जो मैं क्लास लूँगा, चार नवंबर से फिजिकल यहाँ पर, तो उसमें हम लोग कंटिजेंसीज का बेसिक्स करेंगे, क्लास को दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, दो घंटे की क्लास चलेगी तो दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। एक घंटा कंटिजेंसीज कराऊँगा, फ्रेश नया टॉपिक, जिसके लिए मैं तुम लोग को रैंडम वेरिएबल्स करा रहा हूँ। कंटिजेंसीज करने के लिए रैंडम वेरिएबल्स का पाँच क्लास का दरकार पड़ता है, जो मैं तुम लोग को करा रहा हूँ अभी, ठीक है। तो कंटिजेंसीज कराएँगे और सर्टेन कैश फ्लोज पूरा पक्का कराएँगे। तो तुम लोग का फिर कॉलेज का जो एग्जाम रहेगा, जैसे कैलकाटा स्टूडेंट्स का जो रहता है, वो तुम्हारा नवंबर मिड के बाद से रहेगा, उसके बाद रहेगा। तो नवंबर मिड तक मैं क्लास लूँगा, फिर उसके बाद सीधा तुम लोग का क्लास होगा जनवरी में, जनवरी सात तारीख से। तो टारगेट ये है certain cash flows basics, advance and contingencies का जो बेसिक्स है उसमें भी मेरे को दस क्लास पूरा प्रॉपर लगेगा। और जो बुकलेट सेवन आएगी, बुकलेट सेवन या फिर सिक्स है, जो भी है, कंटिजेंसीज का जो बेसिक्स का जो बुकलेट है ये मैं कराऊँगा। फिर जो ब्रेक रहेगा उसमें कॉलेज के लिए अच्छे से प्रिपेयर करना, because it's very important to get good grades in college also. वो ऐसा नहीं कि इसको पूरा छोड़ देगा, पेपर बी पूरा प्रैक्टिस करेगा, ठीक है। और रात में जो इंडस्ट्री एक्सपर्ट की जो Classes होंगी वो हमारी दुर्गा पूजा के बाद से चालू हो जाएँगी, उसका टाइम है रात में साढ़े नौ बजे, ठीक है। वो करेगा, रेगुलर क्लास चलेगा पेपर बी का और पेपर ए का डाउट्स का। तो हम जब जनवरी में तुम लोग को उठाएगा, जनवरी सात तारीख को उठाएगा, और तीन हफ्ता तुम लोग का लगातार क्लास होगा, हफ्ता में सात दिन करके, ठीक है। टाइम यही रहेगा साढ़े बारह से दो का, टाइम बिल्कुल चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। संडे को हो सकता है थोड़ा बहुत इधर उधर हो। इसमें हम तुम लोग को क्या कराएगा सुन लो, जो भी कॉन्टिजेंसीज का एडवांस का पूरा टॉपिक है वो हम उस तीन हफ्ता में कराएगा विद सम्स, वो पूरा प्रॉपर लाइव होगा, ठीक है। पहले प्रॉब्लम क्या होता था, मैं सर्टेन कैश फ्लोज में अस्सी परसेंट एफर्ट लगाता था, फिर एंड तक जाते जाते क्या होता था, कंटिजेंसीज का जो डिफिकल्ट टॉपिक्स है वो हो नहीं पाता था। बट अभी स्ट्रेटजी मैंने चेंज कर दिया है। तो ये जो सर्टेन कैश फ्लोज का जो चार टॉपिक है, क्योंकि बेसिक्स अगर अच्छे से हो जाएगा तो फिर एडवांस में दिक्कत नहीं होगा, बट कंटिजेंसीज में प्रॉब्लम हो सकता है, तो वो जनवरी के लिए मैंने छोड़ा है। तो जनवरी ट्वेंटी सेवेंथ या फिर ट्वेंटी एट का मेरा एक डेडलाइन है, तब तुम लोग का क्या होगा, पेपर ए चलेगा साढ़े बारह से दो और पेपर बी पहले चलेगा, वीक में थ्री टू फोर डेज करके, समझा। तो जो भी है जनवरी एंड तक इस तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। अब तुम लोग क्या कर सकते हैं, जैसे तुम लोग का कॉलेज का एग्जाम होगा तो तुम लोग एक हफ्ता पहले से थोड़ा पढ़ना छोड़ देगा, तो दो तीन हफ्ता वहां ब्रेक हो जाएगा। फिर दिसंबर मिड से दिसंबर एंड तुम लोग कंटिजेंसीज का एडवांस टॉपिक्स कर सकते हैं, if you are completed nicely till contingencies basics, paper A as well as paper B. तो पेपर बी का थोड़ा काम घर से भी रहेगा, तो पेपर बी भी साइड बाय साइड करना है। एंड जो लोग I F O से दे रहे हैं वो लोग को टाइपिंग भी उसी दौरान प्रैक्टिस करना चालू कर देना है। टाइपिंग का पूरा वीडियोस हम लोग का यूट्यूब पे डाला हुआ है, हम लोग का यूट्यूब को अपना दोस्त बनाओ, उसमें देखो बहुत सारे वीडियोस है। तो यूट्यूब कोई प्लेलिस्ट में जाना, यूट्यूब में जाके प्लेलिस्ट में जाना, देखना हर चीज का तुमको वीडियो मिलेगा। कैलकुलेटर कैसे यूज करना है, बेसिक स्टैट्स हो गया, building blocks of C M one, ये सब देखेगा तब क्लियर होगा, समझ गया, ठीक है ना। तो कॉन्सेप्ट पूरा मैं बता दिया कैसे होगा, तो ये हो गया। अब इसके बाद आओ नेक्स्ट में आओ,
फिफ्थ के बाद क्लास नहीं होगी।
दुर्गा पूजा है ना,
हाँ।
बट मैं काम करूंगा, ठीक है। चलो आओ, आ, अब जैसे मान लो v zero to eight निकालना है, उसी के लिए ये हम लोग का फंक्शन दिया हुआ है ना, zero point zero two plus zero point zero one t. तो ये कैसे निकालेंगे ध्यान देना, एक्सपोनेंशियल एक माइनस लगेगा, टाइम एट पे जो पैसा है उसको जीरो पे ला रहे हैं, टाइम एट पे जो पैसा है उसको जीरो पे ला रहे हैं, zero point zero two plus zero point zero one t D T, ठीक है। तो ये कैसे होगा ध्यान देना, exponential minus zero point zero two into eight minus zero point zero one by two into sixty four, समझ ही गया होगा तुम लोग, टी स्क्वायर हो जाता है, समझ गया ना। सॉल्व करो इसको, ऑनलाइन में सबको समझ में आ रहा है, येस और नो? सॉल्व करके बताइए इसको कितना आ रहा है आंसर, कितना आ रहा है बताओ बेटा। ई पहले, पहले स्टार्ट स्टेप बाय स्टेप, पहले एक्सपोनेंशियल में कितना आ रहा है, माइनस
Zero point four eight.
Zero point four eight, ठीक है। कितना आ रहा है फाइनल आंसर,
Zero point six one eight.
Zero point six one eight seven. देखो इक्वेशन ऑफ वैल्यू पता है क्या बोलता है, इक्वेशन ऑफ वैल्यू बोलता है, बोलता है PresentValue of inflow is PresentValue of outflow, PresentValue of inflow is PresentValue of outflow, ठीक है। तो ये कोई इसका मतलब बता सकता है, इसका मतलब क्या है? तुम लोग आज मेरे को जो पैसा दिया है फीस का, वो क्यों दिया है? तुम लोग फीस इसलिए दिया है कि भाई तुम लोग को लगता है कि Actuaries कोर्स एक डिसेंट कोर्स है, इसमें अगर मैं पढ़ के पास हो जाऊंगा along with some my manual labour तो मेरा अच्छा फ्यूचर बन जाएगा, इन फ्यूचर में मैं अच्छा पैसा कमा पाऊंगा, राइट। ये प्राइम ऑब्जेक्टिव सबका यही है। तो तुमने एस्टिमेट किया कि भाई मैं फ्यूचर में इतना इतना कैश फ्लोज कमाऊंगा, उसका PresentValue जो सर मांग रहे हैं इकतीस हजार आठ सौ, that is decent. बहुत लोगों को लगता है ओवर प्राइस्ड है तो वो लोग कहीं और पढ़ते हैं, बहुत लोगों को लगता है ठीक है तो you are paying the price, ठीक है। तो ये क्या है पॉइंट सिक्स वन एट सेवन, मैं एक अलग तरीके से समझाता हूं तुम लोग को, ठीक है। अब देखो तुमने जो पैसा जो दिया है ना वो खाली पढ़ने के लिए नहीं दिया, तो तुम लोग को सारा समझना पड़ेगा इसका अंदर का मतलब क्या है।
ये इसको मैं देखो कैसे बोलता हूं, मैं कितना साल का था, आ, आठ साल का पीरियड है ना, आठ साल का पीरियड है। इसका मतलब क्या है, आठ साल बाद, आठ साल बाद अगर मेरे को एक रुपया कमाना है, आठ साल बाद अगर मेरे को एक रुपया कमाना है तो आज मैं कितना लागत के लिए रेडी हूं, पॉइंट सिक्स वन एट सेवन। समझा? इसका मतलब ये है भाई, बुकिश नहीं सर, बुकिश से क्या कुछ नहीं होगा। आठ साल बाद अगर एक रुपया कमाना है तो आज मैं कितना लगाने को रेडी हूं, पॉइंट सिक्स वन एट सेवन। ये बच्चा जो समझ गया ना, मतलब उसका Financial मैथ्स क्लियर है। अरे what are we doing, we are doing PresentValue and AccumulatedValue, right? So एक कैश फ्लो तो नेगेटिव होगा ही ना, then only it will accumulate. आज आप किसी से पैसा ले रहे हो तो फ्यूचर में वो आपसे ज्यादा लेगा, और आज आप अगर किसी को पैसा दे रहे हो तो आप फ्यूचर में उसे ज्यादा लोगे। सिंपल सा स्ट्रेटजी है यार। मैंने आईप्रू में पीएमएस कराया, मैं आपको दिखाऊंगा। तो उसमें क्या, मैंने पचास लाख डाला, ठीक है, आज उसका वैल्यू फिफ्टी फोर लैक्स, तो दो तीन महीने का पीरियड में मेरे को चार लाख का रिटर्न आया, मैंने समवेयर क्लोज टू एट परसेंट, ठीक है। तो मैं आज पचास लाख ढाला बोल के ना उसका वैल्यू दिखा रहा है फिफ्टी फोर लैक्स, तो ये पॉइंट सिक्स वन एट सेवन का, अब देखो ये वाला जो है इसका मतलब क्या है, ये जो वन-, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, आज अगर मैं बैंक में एक रुपए रखता हूं तो मेरे को पांच साल के बाद बैंक one point two five two three rupees देगा। यही अगर मैं हजार रुपए रखता हूं इंटू वन थाउजेंड, एक लाख रखता हूं इंटू वन, इंटू वन लाख, एक करोड़ रखता हूं इंटू वन करोड़। यही तो अपने कर रहे हैं ना। आप ये समझो दोनों कैश फ्लो पॉजिटिव नहीं हो सकता है, एक नेगेटिव होगा और एक पॉजिटिव होगा ना, लेन देन चल रहा है यहां पर। अरे आज आपने पैसा दिया तो मेरे लिए इनफ्लो, आपके लिए आउटफ्लो, ठीक है। नेक्स्ट आइए, अब डेल्टा टी का एक फंक्शन देखो, zero point zero four plus zero point zero two T, T lies between zero and five, five पे एक ब्रेक है, इसको ध्यान देना, ठीक है, ध्यान देना इस पे। मैं बोलता हूं मेरे को निकालना है ए जीरो टू टेन, तो मैं इसको ब्रेक करूंगा क्योंकि फाइव के बाद मेरा फंक्शन चेंज हो रहा है। तो पहला पांच साल का accumulation factor इंटू उसके बाद का accumulation factor, ठीक है।
तो कैसे करेंगे इसको, ध्यान देना। एक्सपोनेंशियल इंटीग्रेशन जीरो से five, zero point zero four plus zero point zero two T D T. इसका मतलब क्या है, जो पैसा टाइम जीरो पे है उसको फाइव पे लेके आ रहे हैं, जो पैसा टाइम जीरो पे है उसको फाइव पे लेके आ रहे हैं, into e to the power, क्योंकि ये कांस्टेंट है तो डायरेक्ट कर सकते हैं, five into zero point zero five. ठीक है, तो इसके बाद में अपन लोग, हम लोग क्या कर सकते हैं, ध्यान देना। इसके बाद में हम लोग कर सकते हैं exponential zero point zero four into five plus zero point zero two by two into twenty five, e to the power zero point two five. Solve करके बताइए कितना आ रहा है। Base same powers are added. Calculator का नाम है F X eighty two E S plus, सब लोग यही कैलकुलेटर यूज करेगा।
Two point zero one three seven.
Hmm,
Two point zero one three seven. Two point eight five.
Two point eight five.
Sir two point eight five two आ रहा है। नहीं नहीं, two point zero one zero zero one three seven five.
Two point zero one zero one three seven five. Two point zero one three
पहले बताओ इसका ई का पावर में क्या आ रहा है, पहले तो ये बताओ।
five.
हाँ,
Point four five
e to the power zero point four five ना,
into point two five.
हाँ, तो टोटल क्या हो रहा है, e to the power zero point seven
Seven five कहाँ से हो गया?
seven five कहाँ से आ रहा है,
Seven
तो कैलकुलेट करो कितना आ रहा है ये,
Two point zero one
two point zero one.
Three seven five.
सबका आ रहा है ये वाला आंसर ऑनलाइन में, यस और नो? ऑनलाइन में सबका ये आंसर आ रहा है, ठीक है, वेरी गुड। अब इसी क्वेश्चन में हम लोग करेंगे V zero to fifteen, तो अपने क्या करेंगे, V zero to five into V five to fifteen, So V zero to five is equal to exponential minus time five पे जो पैसा है उसको जीरो पे लाना है, zero point zero four plus zero point zero two T D T E to the power minus zero point zero five into ten. सबको क्लियर हो रहा है मैंने कैसे किया है? तो exponential minus zero point zero four into five,
sir into ten क्यों हुआ?
क्योंकि पंद्रह साल का पाँच से पंद्रह है ना, दस साल का है, minus zero point zero two by two into twenty five E to the power minus zero point five.
अच्छा पाँच से
अब देखो तुम लोग बेवकूफ की तरह कर रहे हैं, बट मैं नहीं करूंगा, क्योंकि यहां पर जो आया था ना, ये क्या accumulation factor for five years, one by करेंगे तो क्या आ जाएगा, discounting factor for five years, ठीक है ना। तो क्या आएगा बताइए,
E to the power minus zero point zero point nine.
e to the power minus,
Zero point four five nine five
Point five.
हाँ मतलब फाइनल यही आएगा।
five
तो कितना आ रहा है answer,
zero point three eight six seven four eight six seven
zero point three.
Four one.
Four one.
इसका मतलब लिख लो, in order to receive rupee one after fifteen years we will invest rupee zero point three eight six seven today. समझ गया ना? अब इसी में एक क्वेश्चन लिखो, इसी में एक क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन लिखो, calculate constant I which will give, calculate constant I which will give, calculate constant I which will give, uh, same discounting factor for fifteen years. माने एक ऐसा आई निकालो जिससे मेरा सेम डिस्काउंटिंग फैक्टर आएगा। तो अपना V zero to fifteen क्या आ रहा था पहले तो मेरे को ये बताइए,
Zero point three eight six seven.
zero point three, Zero point three eight six seven, ठीक है।
Six seven.
So this is equal to what, one plus I to the power minus fifteen. यहां से आई सॉल्व कर लीजिए, दोनों तरफ लॉग ले लीजिए, ठीक है। लॉग का मतलब क्या है, लॉग वाला बटन को तो कैलकुलेटर से उखाड़ के फेंक दो, हमेशा कभी भी यूज करेगा तो नेचुरल लॉग ही यूज करना है और कोई लॉग यूज नहीं करना है, ठीक है।
लॉग क्यों लगा?
हाँ,
लॉग क्यों यूज करना है?
और कैसे होगा ये, लॉग से इजी हो जाएगा ना, जैसे ऐसे भी कर सकते हैं, बिना लॉग के भी हो जाएगा। Minus fifteen L N one plus I, अच्छा आई निकालना है, सॉरी सॉरी सॉरी, लॉग नहीं होगा, सॉरी। ये अपने करेंगे one by one plus I to the power fifteen is zero point three eight six seven. I am really sorry. So one by zero point three eight six seven is one plus I to the power fifteen. So zero point three eight six seven to the power minus one by fifteen minus one is I.
Zero point zero six five three.
कितना आ रहा है?
Zero point zero
Zero point zero six five three eight, zero point zero six.
five three eight. Eight. Five three eight.
Five three eight.
कल साढ़े नौ बजे CS1 का क्लास करना है पहले तुम लोग को, फिर उसके बाद CM1 का क्लास करना है, ठीक है। तो कल लंच लेके आना। हाँ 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 हाँ
कल सी टी वन भी होगा।
हाँ हाँ हाँ, सी बी वन दो बजे से। फिर कल के बाद तुम लोग को और स्टैट्स का क्लास नहीं करना है, क्योंकि कल हम लोग करेंगे एक्सपेक्टेशन वेरिएंस, तो कल हम लोग सारा सम्स कर लेंगे। तो कल के बाद तुम लोग को और स्टैट्स का क्लास नहीं करना है। एंड जो ऑनलाइन में स्टूडेंट्स है जिनका छूट गया, हमने कम्युनिटी में वीडियो डाल दिया है। एक्चुअली सिद्धार्थ सर का हो सकता था तबीयत ठीक नहीं है तो वो आज नहीं ले पाए, तो आप लोग, अ, सम्स ही कराया है वैसे तो, कौशल डाल दिया होगा कौन कौन सा सम्स कराया, कुछ नया टॉपिक पढ़ाया नहीं आज, तो फिर तुम लोग का वो वाला खत्म हो जाएगा, बट फिर Excel का क्लास चालू हो जाएगा उस नेक्स्ट डे से ही।
परसों।
हाँ
सेम टाइम।
सेम टाइम साढ़े दस बजे। वो तो लिखा हुआ है ना तुम लोग का, मैं तो कि साढ़े दस से दो होगा तुम लोग का क्लास। कितना है आज? कल, कल से वो नहीं होगा, फिर दो दिन Excel में मैम शुरू करवा देगी, फिर पाँच तारीख को टेस्ट है।
सेशन भी आएगा, सेशन भी रहेगा।
हाँ देखो क्या पेपर कैसे बनता है, देखते हैं, ठीक है। टिल टॉट टॉपिक्स है, तुम लोग तो हर दिन क्लास में आ ही रहे ना, तो टिल टॉट टॉपिक्स। अब जैसे हम बताए थे ना नियम क्या है, अब जैसे ये लड़की आज से आई है तो ये काउंट हो जाएगी, बट ऐसा कोई बच्चा है जो कल आया था आज नहीं आया तो वो गेम से बाहर।
अंदर आने अलाउड है, बाहर जाना अलाउड नहीं है। ठीक है, ये वाला हुआ। अब देखो ये वाला हुआ ना। अब ये जो है, एक चीज समझो, इसमें क्या हो रहा है ना, बार बार खाली इंटीग्रेट हो रहा है, इसमें बार बार इंटीग्रेट हो रहा है, तो मेरे को बार बार इंटीग्रेट करना पसंद नहीं है, तो हेडिंग लगाना generalised expressions. ठीक है, generalised expressions का मतलब क्या है, लिखो, हिंदी में लिख दो, एक बार इंटीग्रेट एंड बार बार वैल्यू पुटिंग। इसका मतलब क्या, इंटीग्रेट एक ही बार करना है। So now will calculate a zero to T अपना वही वाले के लिए। सो एक्सपोनेंशियल इंटीग्रेशन टाइम जीरो पे जो पैसा उसको टी पे लेके जा रहे हैं, zero point zero four plus zero point zero two S D S. But ये तो सब रेंज के लिए वैलिड नहीं है, ये सिर्फ उसी रेंज के लिए वैलिड है जब टी का वैल्यू जीरो और फाइव के बीच में है। तो क्या हो जाएगा, exponential zero point zero four T plus zero point zero two by two T square. So this is e to the power zero point zero four t plus zero point zero one t square. अब क्या हो गया, ये मेरा निकल गया ना। अब जीरो से फाइव के बीच में मैं कुछ भी वैल्यू डालूंगा ना तो मेरे को उसका accumulation factor मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल टेस्टिंग करते हैं, जीरो से थ्री जस्ट वैल्यू पुटिंग करना है उसमें, zero point zero four into three plus zero point zero one into nine. Solve करके बताइए कितना आ रहा है। आपके डैशबोर्ड में आपको मिलेगा, आप ढंग से देखो, सॉफ्ट कॉपी के अंदर में आपको मिलेगा है, आप ढंग से देख नहीं रहे हो देवानी। CS1 का जो बेसिक वर्कशीट है वो आपके डैशबोर्ड पे आपको मिलेगा सॉफ्ट कॉपी में। फिर भी नहीं मिल रहा है तो आप eight one double zero five nine eight five four three पे कांटेक्ट कीजिए।
One point two double three six.
हाँ,
One point two double three six.
वन पॉइंट टू, ठीक है। अब जैसे मान लो तुमको बोलता है accumulation factor निकल गया, तो अब when t is greater than 5 उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ध्यान दो, a zero to t है ना, इसको ब्रेक करना पड़ेगा, a zero to five into a five to T, क्योंकि क्या है ध्यान दो, अब ए जीरो टू फाइव में पहले वैल्यू पुटिंग करेंगे, माने ये वाला जो अपना आया ना zero point zero four T plus zero point zero one T square, इसमें वैल्यू पुटिंग करेंगे zero point zero one into five, zero point zero one है कि जीरो पॉइंट जीरो फोर है, Zero point zero four है, ये हुआ।
Point zero.
फिर हम लोग आएँगे एक्सपोनेंशियल, फिर हम लोग आएँगे एक्सपोनेंशियल इंटीग्रेट करेंगे कहां से कहां तक, 5 पे जो पैसा उसको टी पे लेके जाएंगे, zero point zero five D S.
Five
Solve करिए इसको, तो कैसे होगा बताइए, e to the power zero point zero four into five plus zero point zero one into twenty five e to the power zero point zero five t minus five. अब इसको पूरा को सॉल्व करके बताइए क्या आ रहा है, सॉल्व करो। मैंने समझा जीरो से टी निकालना था बट टी फाइव से बड़ा है, ठीक है, जीरो से टी निकालना था बट टी फाइव से बड़ा है।
E to the zero point two plus zero point zero five t.
सबका यही आ रहा है क्या? सब लोग बताइए सबका क्या आ रहा है, बोलो भाई, ठीक है।
अब इसको एक्सप्रेस कैसे करेंगे ध्यान देना, अपने बनाएँगे ए जीरो से टी। सो उसमें क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे when t lies between 0 से 5 and when t is greater than 5। तो 0 से 5 वाले में क्या आ रहा है, 0.04 टी ये आ रहा है, और नीचे वाले में क्या आ रहा है बताओ,
Zero point zero point two plus zero point zero five zero five
0.2 plus 0 point,
Zero five
ये आ गया ना। आप कुछ भी नहीं करना, आप जैसे मान लो कुछ भी हम लोग निकाल सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल अपने को निकालना है 6 टू 7, तो ये कैसे निकालेंगे ध्यान देना। सबसे पहले एक, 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 एक इक्वेशन बना रहे हैं, 0 से 7 is 0 to 6 into A 6 to 7, ठीक है।
five
सो ए 0 टू 7 क्या होगा बताओ, 0 टू 7 है तो t is greter than 5, तो किसमें डालेंगे, पहले वाले में ना दूसरे वाले में, दूसरे वाले में। सो ओ ये तो मैं लिखा ही नहीं, ये दोनों ई के पावर में है, सॉरी कहीं और मिस किया हूं क्या, अच्छा ठीक है सॉरी हाँ। तो e to the power 0.2 plus 0.05 into 7 कितना आ रहा है ये बताइए। फिर मैं निकालूँगा a 0 to 6 e to the power 0.2 plus 0.05 into 6, बताओ कितना आ रहा है। समझा ना तुम लोग सब, एक भी क्लास कोई मिस नहीं करेगा, ठीक है। ये फ्लो है, ये फ्लो को कोई ब्रेक नहीं कर सकता है, ये नियम के अगेंस्ट में है गेम के। फिर घर पे भी टाइम मिलेगा, अभी दुर्गा पूजा मिलेगा, फिर उसके बाद थोड़ा 3-4 क्लास ही होगा, फिर नवंबर में होगा, तो फिजिकल क्लास कोई भी मिस नहीं कर रहा है।
कितने डेसिमल्स
4 से 5 decimal places, 4 to 5 decimal places. कितना आ रहा है बेटा ये बताओ,
One point seven double double three two five.
1.7 और ये
One point six two six four
1.64
Eight seven two one.
eight seven two one.
8721। अभी भी सम खत्म नहीं हुआ है। अब अपने क्या करेंगे, 1.7332 बाय 1.6487 अपना आ जाएगा ए 627। क्लियर है सबको? हाँ या ना बोलो, सबको यहां तक क्लियर है?
ठीक है, 5 पे ना दोनों में आंसर सेम आएगा, 5 पे दोनों में आंसर सेम आएगा। चलो एक और क्वेश्चन करते हैं। मैं तुम लोग को डेल्टा टी का एक्सप्रेशन देता हूं, तुम लोग को जनरलाइज एक्सप्रेशन बनाना है वीटी के लिए। अब वीटी के लिए बनाना है, ठीक है। तो 0.05 प्लस 0.001 टी एंड 0.05, ये अपने को दिया हुआ है वीटी के लिए बनाना है। तो चलो चालू करते हैं। When t lies between 0 and 20, तो उस केस में v0 to t is what? बोलो बेटा,
Exponential.
Exponential minus
exponential minus time t पे जो पैसा उसको 0 पे ला रहे हैं, 0.05 प्लस 0.001 एस डी एस, है ना। So this is exponential minus 0.05 t minus 0.001 by 2 t square. अब जब अपने करेंगे when t is greater than 20, तो उस केस में अपने को निकालना है v0 से t, इसको ब्रेक करेंगे, v0 से 20 इंटू v20 से t। सो क्या आएगा बताइए? पहले वाले में हम लोग 20 डाल देंगे, so exponential minus 0.05 into 20 minus 0.0005 into 400। समझ गया ना सब लोग? समझ गया ना? 20 का स्क्वायर 400 होता है और यहां पर आएगा e to the power minus क्या आएगा बताइए? 0.05 इंटू टी। ना ये गलत किया मैंने, ये वाला मैंने गलत किया, एक मिनट रुक जाओ।
Minus
यहां पर ऐसा आएगा, पूरा कर ही लेते हैं ना, एक्सपोनेंशियल माइनस, मैंने वही बता रहा हूँ गलत हो जाता है। टाइम टी पे जो पैसा उसको 20 पे लाएंगे, 0.05 ds। Time t पे जो पैसा उसको 20 पे लाएंगे, बिकॉज 20 से 0 पे लाने का जरिया तो ये है।
तो अगर मैं ये नहीं लिखूं तो मैं इसके नीचे ही यहीं पर लिख देता हूं, क्या आएगा, e to the power minus zero point zero five t minus twenty. अब इस पूरा को सॉल्व करके बताइए क्या आ रहा है। मैं यहां पर बस खाली लिखने के लिए रेडी हूं। तो पहले वाले में तो आ रहा है e to the power minus zero point zero five t minus zero point triple zero five t square, यही आएगा ना पहले वाले में। तो दूसरे वाले में क्या आ रहा है ये बताइए
E to the power minus zero point zero five t.
Jasmine बेटा, बहुत सिंपल है। आपको डिस्काउंटिंग फैक्टर्स के लिए क्या बोला है, generalised expression बनाने। तो पहला रेंज है जीरो से ट्वेंटी, तो मैंने v zero से t निकाला है, तो एक्सपोनेंशियल माइनस टाइम t पर जो पैसा है उसको जीरो पे ला रहे हैं, डेल्टा एस डी एस वो आया मेरा। फिर जब मेरे को t when t is greter than twenty बोल दिया है तो v zero से t को तो ब्रेकअप करना पड़ेगा ना, कि पहला बीस साल का और उसके बाद का। तो पहला बीस साल का मैं कैसे निकालूंगा, ऊपर वाले में वैल्यू पुटिंग करूंगा तब जाके मेरा आएगा। एंड v twenty से t के लिए अपना ये वाला दिया हुआ है तो वो मैंने किया, एक्सपोनेंशियल माइनस टाइम t पर जो पैसा उसको ट्वेंटी पर ला रहे हैं, zero point zero five D S. तो सॉल्व करके बताओ कितना आ रहा है, नीचे वाला बताओ कितना आ रहा है, बोलो।
E to the power minus zero point zero five t
E to the power minus zero point zero five t,
minus zero point
देखो बाकी लोग क्या आ रहा है, चेक करो, हाँ चेक करो, चेक करो, सब लोग करो, इसको सॉल्व करो, नहीं तो नहीं होगा।
हाँ सर यही।
हाँ अब एक चेक मेजर लगाओ, ट्वेंटी डालो दोनों में, इसका वाला ट्वेंटी तो आपने पास होगा ना, इस पे भी ट्वेंटी डाल के चेक करो कि दोनों सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। माने जो कनेक्टिंग पॉइंट होगा ना उस पर दोनों पे आंसर सेम आएगा। ऑनलाइन में सबका क्या आंसर आ रहा है सेकंड वाला?
क्या आ रहा है आंसर बताइए ऑनलाइन में। हाँ
Minus one by two.
क्या आ रहा है
E power minus one by two.
दोनों में ही सबका यही आ रहा है क्या बताओ? कितना आ रहा है तेरा भाई?
Sir ये
तुम्हारा कितना आ रहा है?
सर नहीं समझ में आ रहा लास्ट पार्ट।
कौन सा ला बोलो?
ये ई में क्या चेक करना है?
मैं वही तो बोल रहा हूँ, दोनों में अपने को ट्वेंटी डालना है। आप दोनों पे ट्वेंटी डाल के चेक करो आंसर क्या आ रही है, तो मैं बोल रहा हूँ।
सर ये सही है क्या?
नहीं वापस से करो, शुरू से वापस से करना पड़ेगा, बीच में से गलती कैसे पकड़ेंगे? शुरू से वापस से करो, जब तक नहीं आ रहा तब तक बार बार करो, और पहले का मत देखो नहीं तो तुम बायस हो जाओगी। वैल्यू कौन सा डालना है ये तो मैं चेक करा रहा हूँ कि less than equal to twenty and greater than twenty, तो कनेक्टिंग पॉइंट ट्वेंटी है, तो दोनों का अगर सेम आ रहा है मतलब आपका एक्सप्रेशन सही बना है।
नहीं, सेम सेम।
हाँ ठीक है, आज के लिए इतना ही करेंगे। आज हमने किया है force of interest and generalise expressions, कल इस पे थोड़ा सम्स करेंगे और पेमेंट स्ट्रीम करेंगे। ठीक है, जाओ साढ़े बारह बजे ही क्लास है CM1 का,
सर आपका कैलकुलेटर।
और जो स्टैट्स करेगा उसको साढ़े नौ बजे आना है। चलो बाय।